दिल्ली सरकार के चाचा नहरू अस्पताल के नर्सिंग आफिसर की गार्डों ने पटाई कर दी है इस बात से नाराज अस्पताल के नर्सिंग स्टाफ ने तीन दिन से काम बंद कर धरने पर बैठ गया है नर्सिंग स्टाफ की मांग है कि आरोपी गार्डों के उततकाल बरखास्त किया जाए नर्सिंग स्टाफ की सुरक्षा सुरक्षित की जाए जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती तब तक हम प्रोटेस्ट करते रहेंगे वहाँ अस्पताल में इलाज करवाने आये तीमादर का कहना है कि हॉस्पिटल में स्टाफ की हर्ताल चल रही है ना तो कोई OPD की परची दे रहे है ना ही कोई डॉक्टर चेक कर रहा क्योंकि उसने हमारी स्टाफ के साथ पर्तमीजी करी है उसकी युनिवां मुखाड़ी है तो हम यह अपमान बिल्कुल सहन नहीं कर पाएंगे हमारी नर्से स्यूरेटी की इस्टिमाल ही है कि हम दोनों को वर्तास किया जाएगी और कहां तक चलेगी है इस समय यह मामला अनिश करते रहें और उसे अभील करते रहें कि आप इस मामले को सीजिसरी देते हुए ताकि पेशेंट आफेक्ट ना हो किसी भी तरह है हमारी वे अपने पच्छें हमी जानते ही कोई दूसरा कर परेशान होड़ा किस तरह से चीजें करनी चाहिए लेकिन लोगोंने विल्कुल ग प्रशासने कावर में आराम से इस काम को भर सकती है और चीजों को ठीक कर सकती है लेकिन और क्या कह रहे हैं दोक्टर देखने के लिए अरताल बता रहे हैं अच्छा अब आप कहां लेके जाएंगे अब किसी ने देखा आपके बच्चे को मना कर रहे हैं डॉक्टर और अच्छा तो आप कब आएदे सुबह जबसे आप ऐसी बेटें बहारी अच्छा तो बच्चा अब क्या कहां दिखाएंगे बच्चे को क्या हुआ है बच्चे के आपको बच्चे के मला से में दिखके थे सब्सक्राइब तो आज आप सुबह एदे जी सर् करें आप क्या बोला डॉक्तर ने क्यों निदेखा अच्छा पर्चा भी नहीं बनाया क्या दिखाने के बच्चे में क्या दिक्कत है भड़ी वाले डॉक्टर को दिखाने आए दे तो देखाया निदोक्तरों ने बना गर दिया हाँ नों कह रहे कि अब कब बुलाया आपको कि खुश पता नहीं घाट ने में कह दी हुआ तो पता नहीं जिन्दावार टॉप स्चोरी ब्यूरो के लिए दिली से रविट डालमिया के रिपोर्ट प्रीव